तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back और स्वागत है आपका एक बड़ा न्यू Free Fire के गेम प्ले वीडियो में। और यार इस मैच में मेरे पंगे हो जाते हैं वुडपैकर वालों से। और यार वो क्या ही वुडपैकर चलाते हैं, मतलब बिल्कुल टॉप क्लास। खैर वो सारे पंगे थोड़ा आगे जाके होंगे, फिलहाल यहाँ हमेशा की तरह फैक्ट्री टॉप उतर रहे हैं और काफी बंदे आ रखे अपने साथ।
मैं ऊपर नहीं उतरा। हाँ हाँ मैं सेफ हूँ, यहाँ कोई है ही नहीं। जाऊँ मैं? क्या है तेरे पे? यहाँ नीचे बहुत सारे बंदे हैं टंकी के नीचे। अच्छा। वो ये कौन है?
अब देखो नीचे जो बैठे यार इनको पता लग जाता है कि मेरे पे ग्रोजा पड़ी है, तो करना क्या था, मेरे को नीचे उतरना पड़ता है। नीचे उतर के मैं लगाता हूँ फर्स्ट एड और पकड़ेंगे अभी इन्हें।
I think they are dead. Yes.
और इसी के साथ अपने पांच किल हो जाते हैं और ये सारे के सारे बंदे ठिल जाते हैं। अब देखो ग्रोजा अपने को सही टाइम पे मिल गई थी, लेकिन यार उस हिसाब से किल कम मिली है। मेरे ख्याल से बंदे आपस में लड़ गए या फिर बस इतने ही बंदे आए थे। खैर जो भी हो, इसी के साथ फैक्ट्री खाली हो जाती है और टाइम आ गया था अपना क्लॉक टावर जाने का। तो हाँ यहाँ पे मैं हाथ पे बल्ला लेके निकल जाता हूँ बल्लेबाजी करने। ठीक है फालतू बकवास कर रहा हूँ। खैर यहाँ पे मैं जा रहा होता हूँ और मेरे को क्लॉक टावर के राइट साइड पे बंदे दिखते हैं।
हाँ रुक मत अभी, अभी मत देख बाकी सबको।
अब एक बंदे की मैंने सीधा पेटी डाल दी, दूसरा बंदा भगता है उसको रिवाइव देने के लिए, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। खैर यहाँ पे मैं जाता हूँ नीचे और आराम से पूरी चौड़ में लूट रहा होता हूँ, क्योंकि देखो मेरे को पता था यार या तो वो छुप गया होगा या तो वो भग गया होगा, क्योंकि अगर यहीं पे होता तो अभी तक गोली चलाता, लेकिन हाँ वो भगा नहीं होता, यहीं कहीं छुपे होते हमारे भाई। देखो कहाँ पर। और इसी के साथ ये बंदा कतई उड़ते तीर की तरह मुंह के सामने आ जाता है, लेकिन आपने पे टोमी गन पड़ी थी तो टाइम पे पकड़ लिया। वैसे यार काफी बढ़िया डैमेज दिया इसने, मेरे टीममेट को पूरा नॉक कर दिया और मेरे को भी आधा एचपी कर दिया, सौ हेल्थ कर दिया था मेरा। खैर जो भी हो इसी के साथ वो भी ठिल जाता है और हम लोग पहुंच जाते हैं यहाँ पीक की ओर। अब देखो पीक हम चेक करके आ चुके थे, कोई भी नहीं होता, तो नीचे ड्रॉप हुआ होता है, तो यार वही चेक करने के लिए मैं नीचे की ओर जा रहा होता हूँ और उतने में ही पता चलता है बंदे बैठे पड़े यहाँ पे। देखो कहां पर।
अब देखो यहाँ पर ये बंदा बच सकता था। ये भैया गलती क्या करते, इन्होंने दीवार लगाई लेकिन उसके बाद ये पीछे नहीं भागा। अगर ये थोड़ा सा पीछे और भगता तो यार इसको रेंज मिल जाती, लेकिन हम तो ठहरे ढीठ, हमने दीवारें तोड़ी और दीवार तोड़ने के बाद भी हमें ये यहीं पे दिखता है, तो हाँ उसकी सीधा पेटी बना दी। खैर यहाँ पे मैं ऐसे ही टाइम पास कर रहा होता हूँ अपनी ये दीवार पकड़ के, क्योंकि देखो अपने को कहीं पे बंदे नहीं मिले। मेरे को कसम से समझ नहीं आ रहा होता कि ढूंढो तो कहाँ पे ढूंढूं। खैर मैं वापस क्लॉक टावर पे जा रहा होता हूँ और यहाँ पर इनको लग रहा होता है कि यार धूम 69 की शूटिंग चल रही है कतई, देख रहे हो मतलब कतई उड़ाते हुए बाइक ला रहे थे बीच रोड से। मैंने बोला भैया यहाँ पे ऐसे नहीं चलेगा। एक बंदे को हेडशॉट वगैरह पेलता हूँ वो उतर जाता है और इसी के साथ दूसरा बंदा भी हम पेल ही देते हैं। खैर यहाँ पे हम मौज में पूरा आराम से लूट रहे होते हैं, दिक्कत किसी बात की नहीं थी। अब देखो मेरे को ऐसा लग रहा था कि क्लॉक टावर खाली होगा, लेकिन बंदे आ गए थे वहां पर। अब सामने पे दो बंदे होते हैं। मेरे ख्याल से यार मैंने ठीक ठाक डैमेज दे दिया था, लेकिन देखो ठीक ठाक डैमेज देने से कद्दू कुछ नहीं होगा। वो बार बार अपना झलक दिखलाते हैं और वापस छुप जाते हैं। अब देखो अभी तक उन्होंने मेरे को ज्यादा डैमेज नहीं दिया था, मेरे पे गोली भी नहीं चलाई थी, इसीलिए मैं इनको हल्के में लेता हूं। और इनको हल्के में लेना बहुत बड़ी गलती साबित हो जाती है। वो तो किस्मत सही यार हमारे भाई पीछे से आते हैं और ये दीवार लगा देते हैं और आगे पत्थर भी था, नहीं तो अभी तक वो पेटी डाल देता। खैर अपने को अब समझ आ गया कि ज्यादा चौड़ में नहीं घूमना है, हल्के में नहीं लेना है। इन पे वुड पैकर वगैरह पड़ी है, ये पेटी बना सकते हैं, तो हाँ आराम से खेलेंगे अब। अब लेफ्ट वाला बंदा बच के भग गया, ये बात मैं समझ सकता हूं, लेकिन यार राइट वाला बंदा जो वहां दीवार पे खड़ा है उसके मैंने सर पे भी गोली मारी, बॉडी शॉट भी मारा, लेकिन मरा नहीं वो।
खैर यहाँ पे अपने पे एडवांटेज होता है, क्योंकि देखो हम लोग अच्छे खासे कवर पे बैठे पड़े हैं और ऊपर से ये लोग जोन के बाहर होते हैं। और मेरे ख्याल से यार इन दोनों के दोनों पे वुडपैकर पड़ी है, दोनों के दोनों हद से ज्यादा डैमेज देते हैं मुझे। लेकिन क्या जीत वुडपैकर की होगी या तुम्हारे भाई की एकेएम की, आपको क्या लगता है कमेंट में जरूर बताना मेरे को। और इसी के साथ तुम्हारे भाई की एकेएम की जीत होती है। अब देखो आखिर में हम दोनों के दोनों वन we one में आ गए थे, मतलब वो भी बिल्कुल ओपन में था। उसने बोला कि भैया तुम एकेएम चलाओ हम वुडपैकर चलाएंगे। मैंने बोला ठीक है यार तुम वुडपैकर चलाओ अपन एकेएम चलाएगा, जिसकी जीत होगी होगी। अब देखो अगर मैं वहां पे नॉक होता तो मेरे ख्याल से पेटी डलती सीधा। वैसे मेरे बगल में वॉल थी लेकिन शायद मैं ढिल जाता। खैर इसी के साथ उन दोनों की पेटी बना दी और वुडपैकर उठा ली।
सामने ड्रॉप है। हाँ हाँ हाँ। ड्रॉप के पीछे बंदा है।
अब ठीक सामने मेरे को एक बंदा दिखाई देता है, मैं उसको डैमेज देता हूं और देखो वॉल लगा के मैं चल देता हूं लेफ्ट साइड पे, क्योंकि यार अपने को पहले जोन पे घुसने का है, उसके बाद पेटी बनाएंगे। खैर यहाँ पे मैं आता हूँ जोन के अंदर आ गया, हीलिंग लगाता हूँ और मेरे को वो बंदा दोबारा से सामने की ओर दिखाई देता है। और यार ये बेचारा समझ भी नहीं पाता कि गोली कहाँ से चल रही है, क्योंकि यार सप्रेसर जो लगा है तुम्हारे भाई की वुडपैकर पे, सप्रेसर यार खतरनाक चीज़ है। अगर आप हेडफोन के बगैर खेल रहे हो और बंदा सप्रेसर से गोली चला रहा है, पता लगाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है कि गोली आ किधर से रही है। खैर जो भी हो, यहाँ पे बस गिने चुने दो बंदे बाकी हैं और सामने ही है दोनों।
हू।
और इसी के साथ अपना पंद्रह किल पूरा हो जाता है। दोनों के दोनों की पेटी आखिर में वुडपेकर से बना दी। मजा आ गया कतई। तो बस यार आज के वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते इस वुडपेकर प्लस AK वाले गेम प्ले के लिए एक लाइक ठोकना मत भूलना। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब। और भी ऐसे Free Fire के game play video, tips and tricks videos, hand cam videos और और भी Free Fire के कंटेंट के लिए। तो कल मिलते हैं यार। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। Bye bye.
I feel paralyzed.